नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel UNIQUE STAR पर। दोस्तों, आज Bihar police अवर सेवा आयोग ने 1275 रिक्तियों पर वैकेंसी निकाला है दोस्तों, जिसका आवेदन 5 अक्टूबर से आरंभ हो जाएगा। तो सभी साथी ध्यान दें कि इसमें क्या-क्या बारीकियां हैं, उन सारी बारीकियों के बारे में मैं बात करूंगा दोस्तों। ध्यान रखिएगा, 5 अक्टूबर से यह शुरू होगा और इसमें जो है भारतीय नागरिक अनिवार्य दिया है दोस्तों। कोई बिहार का सर्टिफिकेट, बिहार का डोमिसाइल नहीं चाहिए। इसमें पुरुष, महिला एवं थर्ड जेंडर आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थियों की शैक्षिक योग्यता में इसने कहा है कि किसी भी विश्वविद्यालय से 1/8/2023 तक ग्रेजुएशन परीक्षा जो है, स्नातक जो है वो कंप्लीट होना चाहिए। उम्र सीमा की गणना अगर देखा जाए तो 1/8/2023 से की जाएगी दोस्तों। इसमें अभ्यर्थियों को उम्र में मैट्रिक अथवा समकक्ष जो प्रमाण पत्र हैं उनके अनुसार होगा। अनारक्षित या सामान्य कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष और अधिकतम 37 वर्ष, महिलाओं के लिए न्यूनतम वर्ष 20 वर्ष और अधिकतम वर्ष 40। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 20 और अधिकतम 40। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के पुरुषों एवं महिलाओं तथा थर्ड जेंडर अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष और अधिकतम उम्र 42 वर्ष निर्धारित की गई है। अर्थात जनरल का अधिकतम सैंतीस, ओबीसी का अधिकतम 40 और third gender SC ST का 42 अधिकतम। ध्यान रखिएगा दोस्तों। बिहार के वैसे सरकारी सेवकों को उच्चतर वेतनमान की सेवा संवर्ग में जाने के लिए प्रतियोगिता परीक्षाओं में भाग लेने हेतु अधिकतम आयु सीमा में 5 वर्ष की छूट दी जाएगी, जिन्होंने नियमित सेवा में न्यूनतम 3 वर्षों की अवधि पूरी कर ली हो। दोस्तों, जो बिहार में पहले से नौकरी कर रहे हैं और वो भी चाहते हैं कि हम क्या करें, जो है इस, इसमें भर्ती लें, तो उनको 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। ठीक है। उसके बाद देखिए, असैनिक पदों पर नियुक्ति हेतु भूतपूर्व सैनिकों को अधिकतम आयु सीमा में 3 वर्ष तथा प्रतिरक्षा सेवा में बिताई गई सेवा अवधि के योग के समतुल्य रियायत दी जाएगी, बशर्ते कि उनकी वास्तविक उम्र कट ऑफ तिथि के को 57 वर्ष से अधिक नहीं हो। तो यहाँ पर असैनिक पदों पर भी नियुक्ति की बात कर ली गई है। अभ्यर्थी की उम्र की गणना मैट्रिक अथवा समकक्ष परीक्षा के प्रमाण पत्र में अंकित जन्मतिथि के आधार पर की जाएगी। अब आइए शारीरिक मापदंड की बात करें तो यहाँ पर ऊंचाई सीना और वजन के लिए कोई अंक दे नहीं है, लेकिन उनका भी माप होगा। ऊंचाई अनारक्षित यानी सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए एक सौ पैंसठ वर्ष न्यूनतम होना चाहिए, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर न्यूनतम होना चाहिए। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए 160 सेंटीमीटर, अनुसूचित जाति एवं जनजाति के पुरुषों के लिए न्यूनतम 160 सेंटीमीटर, अन्य सभी वर्ग के महिलाओं के लिए 155 सेंटीमीटर। सीना सिर्फ पुरुषों के लिए है दोस्तों, बिना फुलाए इक्यासी और फुला करके छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए, जो जनरल के लिए और ओबीसी के लिए है। मतलब कम से कम पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना अनिवार्य है। और वही अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए 79 है तो 84 हो जाना चाहिए। महिलाओं के लिए कोई माप नहीं। वजन, न्यूनतम वजन महिला उम्मीदवारों के लिए 48 होना चाहिए, 48 किलो, ठीक है ना। किन्नर, कोढ़ी, हिजड़ा, ट्रांसजेंडर, थर्ड जेंडर अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक मापदंड तथा शारीरिक दक्षता परीक्षा का मापदंड पिछड़े वर्ग की महिला अभ्यर्थियों के समान होंगे। तो दोस्तों जो जितने भी थर्ड जेंडर के होंगे वो पिछड़े वर्ग के जितने भी योग्यताएं हैं सब इन पे लागू होंगे। नियुक्ति की प्रक्रिया में लिखित प्रतियोगिता परीक्षा होगी दोस्तों, और यह दो चरणों में होगी। प्रथम चरण प्रारंभिक परीक्षा होगी जिसमें 200 अंकों का एक प्रश्न पत्र होगा, जिसमें से प्रश्नों की कुल संख्या 100 होगी एवं परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी। उक्त पत्र में सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें 30% से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए असफल घोषित किए जाएंगे। यानी पहला पेपर जो 100 क्वेश्चन 200 नंबर का है, जो सामान्य ज्ञान से प्रश्न पूछा जा रहा है, उसमें कम से कम 30 क्वेश्चन सही होने चाहिए, यानी कि 60 नंबर होने चाहिए कम से कम, तब तो आप सेकेंड चरण में जाएंगे, नहीं तो बाहर। प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर रिक्तियों को के 20 गुना सफल अभ्यर्थियों का चयन मेधानुसार आरक्षण कोटिवार किया जाएगा। मुख्य लिखित परीक्षा हेतु अर्हता प्राप्त अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या में अनुपलब्धता की दशा में उक्त अनुपात उपयुक्त रूप से कम किया जा सकता है। यानी 20 गुना अगर पहले पेपर में जो लोग पास हुए ऊपर से कटाफ बनेगा और 20 गुना तक उनको लिया जाएगा दोस्तों। आगे देखते हैं द्वितीय चरण में क्या होता है। फिर जो मुख्य परीक्षा प्रथम परीक्षा में सफल हुए थे प्रथम चरण में, उनको सम्मिलित किया जाएगा और इस मुख्य परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होंगे। प्रथम पत्र 200 अंकों का सामान्य हिंदी का और दो घंटे का होगा, जिसमें 100 प्रश्न होंगे एवं न्यूनतम आकर अर्हता 30% अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, अन्यथा उन्हें अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा।
समान हिंदी पत्र का प्राप्तांक मेधा निर्धारण में नहीं जोड़ा जाएगा, ये सिर्फ पास करना है दोस्तों। द्वितीय पत्र समान अध्ययन, सामान्य विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित एवं मानसिक योग्यता जांच से संबंधित होगा। द्वितीय प्रश्न पत्र का पूर्णांक 200 अंकों का होगा, जिसमें प्रश्नों की कुल संख्या 100 होगी एवं परीक्षा की अवधि 2 घंटे की होगी। दोनों चरणों की परीक्षा में प्रत्येक गलत उत्तर के लिए दशमलव दो अंक काटा जाएगा। दशमलव दो दोस्तों, अगर दशमलव दो का मतलब समझिएगा कि आधा है ना, आधा तो नहीं कह सकते, उससे भी कम, दो पाँच कहिए इसको, काटा जाएगा। पुस्तिका दो प्रतियों में होगी, जिसकी एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी जाएगी। मुख्य लिखित परीक्षा के आधार पर रिक्तियों में छः गुना अभ्यर्थियों का चयन कोटिवार मेधानुसार शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए किया जाएगा। तो पहले परीक्षा पास करने पर बीस गुना, दूसरा परीक्षा पास करने पर छः गुना कोटि वार और मेघानुसार किया जाएगा दोस्तों। अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा में मात्र उत्तीर्ण होना आवश्यक होगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा हेतु अर्हता प्राप्त अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या में अनुपलब्धता की दशा में उक्त अनुपात उपयुक्त रूप से कम किया जा सकेगा। तृतीय चरण है शारीरिक योग्यता दक्षता परीक्षा। निम्नलिखित शारीरिक योग्यता दक्षता परीक्षा में अभ्यर्थियों को सफल होना होगा। सभी कोटि के पुरुषों के लिए एक मील यानी एक दशमलव छः किलोमीटर की दौड़, समय सीमा छः मिनट तीस सेकंड, अधिक समय लेने वाले अभ्यर्थी असफल घोषित किए जाएंगे। सभी कोटि के महिलाओं के लिए एक किलोमीटर की दौड़ के लिए समय सीमा छः मिनट, अगर उससे अधिक समय लेते हैं तो बाहर। ऊंची कूद सभी कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम चार फीट, चार फीट से कम कूदने वाले अभ्यर्थी बाहर। उसके बाद दोस्तों तीन फीट जो सभी उच्च कोटि की महिलाएं हैं उनके लिए तीन फीट, नहीं तो उसको फिर बाहर। लंबी कूद सभी कोटि के पुरुषों के लिए बारह फीट और महिलाओं के लिए नौ फीट निर्धारित है। गोला फेंकना है दोस्तों, गोला फेंक में सभी कोटि के पुरुषों के लिए सोलह पाउंड गोला न्यूनतम सोलह फीट फेंकना होगा और बारह सोलह फीट से कम फेंकने वाले बाहर हो जाएंगे। महिलाओं के लिए बारह पाउंड गोला न्यूनतम दस फीट फेंकना होगा दोस्तों, उसके कम फेंकेंगे तो बाहर हो जाएंगे। किन्नर जो हैं वो जो भी पिछड़ा वर्ग महिलाओं के समान पूरी की पूरी व्यवस्था होगी उनकी। मेधा सूची में नियुक्ति का अनुशंसा करना है तो उसमें देखिए अगर अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों की मेधा सूची मुख्य लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा क्रमानुसार आरक्षण कोटिवार तैयार की जाएगी। लिखित परीक्षा में दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के समान अंक प्राप्त करने की दशा में मेधा सूची में उनको उनके स्थान का निर्धारण उनकी जन्मतिथि के आधार पर किया जाएगा। ठीक है ना दोस्तों। अब आइए देखते हैं कि किस सूच किस कोटि को कितना मिला है, किस वर्ग को कितना सीट मिली है। तो दोस्तों देखिए कुल पद है बारह सौ पचहत्तर, जिसमें से अनुसूचित जाति को 275, अनुसूचित जनजाति को 16, अत्यंत पिछड़ा वर्ग को दो सौ अड़तीस, पिछड़ा वर्ग को 107, पिछड़े वर्गों में महिला वर्गों की महिला बयासी, अनारक्षित 441, जिस पे सभी लड़ सकते हैं। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 111, ट्रांसजेंडर के लिए 5, इस तरीके से 1275। महिलाओं के लिए क्षैतिज रूप से आरक्षित पद हैं दोस्तों, जैसे अनुसूचित जाति 275, उसमें छाछठ महिलाओं का होगा। उसके बाद अनुसूचित जनजाति 16 में से 4 महिलाएं फिक्स रहेंगी। अत्यंत पिछड़ा वर्ग 238 में 75 महिलाएं फिक्स रहेंगी। पिछड़ा वर्ग में 107 में 36 महिलाएं फिक्स रहेंगी। पिछड़े वर्गों की महिला में तो महिला है ही, बयासी की बयासी महिला ही रहेंगी। अनारक्षित में आप समझिए कि 35% यानी एक सौ तिरपन महिलाएं फिक्स रहेंगी। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में 111 में से 34 महिलाएं फिक्स रहेंगी। ट्रांसजेंडर 5 में सब आ जाएंगे। इस तरीके से तीन सौ अड़सठ पद जो है वो महिलाओं के लिए फिक्स हो गया है, ठीक है ना। इस तरीके से स्वतंत्रता सेनानी की जो सीटें हैं तो चार में से एक महिला रहेगी, चार में से एक महिला रहेगी, तीन में से महिला सहित, तो कुल मिलाकर ये जो सीटें हैं ये आवंटन हो गया दोस्तों। उसके बाद इसमें जो है बिहार आरक्षण में बिहार पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़े वर्गों के लिए अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, बिहार अधिनियम तीन उन्नीस सौ बानवे समय समय पर यथा संशोधित के प्रावधानों के अनुसार आरक्षण लागू होगा। ठीक है दोस्तों, स्वतंत्रता सेनानी की बात हो रही है दोस्तों। फिर आप देखिए कट ऑफ की तिथि कब तक आएगी, तो एक अगस्त 2023 तक निर्धारित की गई है कट ऑफ की तिथि। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पाँच तारीख से होगा दोस्तों। और ध्यान रखिएगा इसमें जो शुल्क है, इससे संबंधित जो शुल्क है वह चार्ज बैंक की मांग पर वापस ले लिया जाएगा, जिसके आवेदन पत्र में अस्वीकृत करते हुए उनके विरुद्ध कार्रवाई होगी। ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये सारी बातें मैं आपको बता दिया हूँ और बहुत ही आसानी से आप इसको अब समझ जाएंगे कि ऑनलाइन आवेदन पत्र भरते समय आवश्यक निर्देश दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन भरते समय वेबसाइट पर आवश्यक दिशा निर्देश उपलब्ध हैं, जिसको पढ़ लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। किसी प्रकार की गलत या झूठी सूचना नहीं डालिएगा दोस्तों। और ध्यान रखिएगा यह B P S S C dot B I H dot N I C dot in पर भरा जाएगा। ईमेल आईडी वगैरह डालना अनिवार्य है दोस्तों। एसएमएस के तहत आपको वन टाइम पासवर्ड मिलेगा, जिसको डालकर आप पासवर्ड बना सकते हैं। उसके बाद देखिए आपका जो उम्मीदवारी है वो पंजीकरण रद्दीकरण कब होगा, जब आप मतलब पैसा लॉगिन नहीं करेंगे या पूरा स्टेप फॉलो नहीं करेंगे तब ये दिक्कत होगा दोस्तों, ठीक है। आइए आप देखिए रद्दीकरण में कई चीज़ें हैं, आप समझिएगा इन बातों को। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि मैंने सारी बातें बड़े ही बारीकी से आप लोगों को समझा दी है। अब बिहार के आरक्षी police bharti से कुछ भी आपको बचा नहीं रहेगा, सब कुछ सारी जानकारी आपके पास पहुंच चुकी है दोस्तों। ऐसे ही बने रहिए इस चैनल पर अगर खबरें ऐसी ही पाना चाहते हैं। धन्यवाद।